जे टीवी की शो कुम कुम भाग्य में लंबा लिपा चुका है और अभी और प्रग्या फिर से जिंदिकी के दो छोर पर आकर खड़ी हो चुके हैं शो में दोनों का ये सेप्रेशन तो लोगों की धड़कनों को और ज़्यादा बढ़ा रहा है इसी के साथ अभी का देवदास और टूटे देलवाली अंदास पर फैन्स में रोने को मश्बूर हो गए हैं लेकिन वहीं दूसरी तरफ प्रग्या की नए अवतार ने तो मानों हर तरफ आगी लगा दी है ब्रेश स्टाइल में प्रग्या का बॉस लेडी वाला अंदास ऐसा चाया है कि हर तरफ प्रग्या के स्टाइल के ही चर्चे हो रहे हैं पहले जब श्रीती का ये लाल ब्लेजर में लुक सामदे आया तो देखते ही देखते काफी वाइरल हो गया था पहली बार श्रीती ऐसे बिंदास अफ़तार में नज़र आए और इसी वज़स से फैंस उनके इस बास लेडी अफ़तार को देखकर काफी शौक रहने के साथ काफी खुश भी है और उनकी जमकर तारीफे भी कर रहे हैं तो वहीं अब ये नीले ब्लेजर में तो स्रीती क्या है ही ठा रही है जिस तरह से स्रीती ने इस ड्रेस को केरी किया वो कमाल का है उपर से उनका बॉस वाला एक्टिटीड तो हर किसी के पसी ने ही छुड़ा रहा है वल फैंस के नजरें सिर्फ और सिर्फ स्रीती पर ही आकर टग गई है हर एक सीन में स्रीती के लिए तारीफे ही निकल रहे है स्रीती के इस ट्रान्फोर्मेशन को लोग खुब पसंद कर रहे हैं वही शो में जिस सरसे बॉस लेडी के एंट्री से कहानी ने यूटर्ण लिया और लेटिस्ट एपिसोड को लेकर सोशल मीडिया पर बस बना हुआ है उसे देखकर तो ऐसा ही लगता है कि इस बार ये शो टी आर पी में काफी बड़ा थमाका करेगा जी हाँ जो ओडियंस कुछ पक्त पहरे तक शो के ट्रेक से उप चुकी थी वही ओडियंस अब शो में आए इस नइट विस्ट की जम कर तारीफे कर रही है एक पर फिर से फांस में अभी और प्रग्या की कहानी को देखने के लिए तग्री एकसाइक्मेंट देखी जा रही है अभी प्रग्या के अलावा शो के बाकी के दारों में भी काफी नयापन देखने को मिल रहा है जिससे audience को कहानी में काफी नयापन लगने लगा है ऐसे में ये कहना बिलकुल गलत नहीं होगा कि आने वाले हफते में ये शो टी आरपी में नमबर वन बन सकता है वैसे भी लंबे वक्त से ये शो बाप की टी आरपी में कुछ खास कमाल नहीं कर पा रहा audience भी शो के track से काफी खाफा दिखी थी लेकिन जिस तरह से प्रग्या का बॉस लेडी वाले अवतार को जनता पसंद कर रही है और शो की कहानी को लेकर भी बस बनता दिख रहा है और positive response मिल रहा है उससे साफ है कि इस पार टी आरपी में बड़ा उच्छा लाना तैही समझे वैसे आप क्या कहना चाहते हैं इस पार में क्या जिस तरह से शो के track ने यूटरन लिया और शो के एक-एक किरदार में बदलाव देखने को मिल रहा है क्या आपको नहीं लगता कि एक वार्फरे से ये शो टी आरपी में चाने के लिए बिल्कुल तैयार है शेर कीजिए अपने जवाब नीचे कमेंट सेक्षन में